ब्रेक के बाग का स्वागत है आठ दिवसी हिमाचल के सबसे बड़े गैर सरकारी मेले का समापन धूमधाम से हुआ समापन समरों में सोलन के बिधायक करनल धनिराम शांडिल बेतोर मुख्य अधिती शामल हुए मुख्य अधिती ने ट्रैफिक इंचार्ज राकेश कुलीरिया को उत्क्रिष्ट सेबा के लिए सेबा सम्मान अबोर्ट से सम्मानित किया सांस्क्रितिक कारिक्रम में कार्दिक शर्मा ने हिंदी बहारी और पंजाबी कीतों की जड़ी लगाई और दर्शकों की खूब बाखबाही लूटी आठ तिवसी हिमाचल के सबसे बड़े गैर सरकारी मेली का समापन धूमधाम से हुआ समापन समरों में सोलन के बिधायक करनल धनिराम शांडिल बतोर मुख्य अधिती शामल हुए मुख्य अधिती ने ट्रैफिक इंचार्ज राकेश कुलेरिया को उतकृष्ट सेबा के लिए सेबा सम्मान अवोर्ड से सम्मानित किया सांस्क्रितिक कारिक्रम में कार्थिक शर्मा ने हिंदी पहाडी और पंजाबी गीतों की जड़ी लगाई और सभी दर्शकों की खूब बाह बाही लूटी अंतिम दिन सोलन का एतिहासिक ठोडो मैदान दर्शकों से खचा खच भरा दिखाई दिया वहीं हिमाचल के उभरते हुए गायक तुशार पर्मा पहाडी नाटियों से सभी को खूब चुमाया इस मौके पर सॉलन के विधायक करनल धनिराम शांडल ने कहा कि संस्था बेहत ही सराहने कारे कर रही है और हिमाचली कलाकारों को ज्यादा से ज्यादा मंच परदान किया जा रहा है उन्होंने कहा कि 17 बर्श पहले संस्था ने में है और कलाकारों के लिए ये मंच बर्दान सावित हो रहा है उन्होंने कहा कि हिमाचल की युबा को इसमें बढ़ चड़ कर भाग लेना चाहिए और संस्था को उनका लक्ष हासिल हो उसमें सहयो करना चाहिए माचल उत्सव का आज आखरी दिन था और ये कंक्लूरिंग सेशन था जबता मैं तो एक वहा हूँ इस नन्ने से पौदे के जब सुरू किया था लगए 17 साल बेहने और ये 10-15 पीस ही युग थे इसमें मिज़े आद है और गो लगाया पौदा इन बच्चों का आज एक अच्छे फलदार विक्ष के रूप में लिक्सित हुआ है इसके फल है फूल है लोग इसका और खासकर हमारी युगा वर्ट और जो समाज में इस परकार को इसो के प्रेमी है मुजिक के और दान्स के इन सब्सक्राइब के मैं समझता हूं नकेवल इसके लिए वर्कि इन लोगों ने इसे इतना अच्छा बनाया कि एक हफ़ते तक तक तो किसी इतने अच्छे फंक्शन को सिस्टेन करना अपने में यह बहुत बड़ी उपलब्दी है जहां इनके पूरे कीम को अपने शुक कामना देता हूं इनको गधाई देता हूं वहीं अपने योवर्ग के बच्चों को यही संदेश देना चाहता हूं कि वो इस प्रकार के कारेक्रम में पूरा भरपूर सही हो बनें और इसमें खुद पार्टिस्पेट करें ताकि और जैसी दख के दूर रहें और समाज में अच्छे नार्विक बनने का यहां मैं समझता हूं कि अच्छे ही माची बनी यही मेरा संदेश है